नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
टीएसडीपीएल में आईटीआई व डिप्लोमा होल्डर के लिए 30 अप्रैल को होगी बहाली परीक्षा। Tata steel downstream product limited में आईटीआई और डिप्लोमा होल्डर के लिए बहाली परीक्षा 30 अप्रैल को होगी। कंपनी के AGM HR and IR Shubhamay Jamudar के हस्ताक्षर से इस संबंध में शनिवार को नोटिस जारी किया गया। बता दें, पिछले साल 27 अक्टूबर 2022 को बहाली निकाली गई थी, लेकिन बहाली में स्थानीय उम्मीदवारों को नियोजन अधिनियम 2021 के तहत नहीं किए जाने का मामला Jharkhand जनतांत्रिक महासभा के उठाने के बाद बहाली प्रक्रिया को स्थगित कर दिया गया था। अब लिखित परीक्षा 30 अप्रैल को जमशेदपुर में आयोजित की जाएगी। बहाली परीक्षा में टीएसडीपीएल में कार्यरत ठेका कर्मचारी, कर्मचारी पुत्र और सामान्य उम्मीदवार शामिल होंगे। बहाली परीक्षा में शामिल होने वाले योग्य उम्मीदवारों को सूचना और एडमिट कार्ड जल्द ही एसएमएस, व्हाट्सएप और ईमेल के माध्यम से भेजा जाएगा। सभी स्थानीय उम्मीदवार उन्होंने रोजगार कार्यालय में पंजीकरण नहीं कराया है और निजी क्षेत्र में स्थानीय उम्मीदवारों का Jharkhand राज्य रोजगार अधिनियम 2021 के तहत अधिवास प्रमाण पत्र प्राप्त नहीं किया है, उन्हें परीक्षा के समय इसे जमा करने को कहा गया है। Jharkhand में गर्मी से परेशान लोगों को कुछ दिनों के लिए धूप से तो राहत मिल गई है। झमाझम बारिश से मौसम तो सुहाना हो गया है, लेकिन इससे आम जनों की परेशानी भी बढ़ गई है। मौसम केंद्र ने राज्य में येलो अलर्ट जारी कर दिया है। बता दें, राजधानी में मौसम ने अचानक करवट ले ली है। तेज धूप के बाद बारिश से लोगों को राहत जरूर मिली है। अब यह राहत आफत में बदल रही है। बता दें, मौसम विभाग ने लोगों के लिए अलर्ट जारी किया है। Jharkhand के 24 में से 18 जिलों में अगले एक से मौसम केंद्र ने मेघ गर्जन, तेज हवा के साथ वज्रपात की चेतावनी दी है। मौसम केंद्र ने Jharkhand के 18 जिलों के तत्कालीन मौसम चेतावनी जारी करते हुए बोकारो, देवघर, कोडरमा, रामगढ़, Ranchi, चतरा, धनबाद, गिरिडीह, गुमला, हजारीबाग, जामताड़ा, खूंटी, लोहरदगा, सिमडेगा, dumka, पूर्वी सिंहभूम, सरायकेला, खरसावां और पश्चिमी सिंहभूम आदि जिलों के लिए अलर्ट जारी किया है। अक्षय तृतीया पर बाबा वैद्यनाथ का होगा महाश्रृंगार, लगेगा छप्पन भोग। देश भर में अक्षय तृतीया रविवार को मनाई जाएगी। अक्षय तृतीया की शाम बाबा वैद्यनाथ का महाश्रृंगार मंदिर के सरदार पंडा करेंगे। यहाँ परंपरा वर्षों पुरानी है, जिसका निर्वहन अब भी हो रहा है। चली आ रही मान्यताओं के मुताबिक अक्षय तृतीया पर होने वाले महाश्रृंगार व सज्जादान की परंपरा का निर्वहन सरदार पंडा ही करते रहे हैं। इस वर्ष मंदिर के सरदार पंडा गुलाब नंद ओझा बाबा का भव्य महाश्रृंगार करेंगे। इसके लिए जोरदार तैयारी की जा रही है। बता दें, अक्षय तृतीया के दिन शाम में तकरीबन साढ़े छः बजे से प्रारंभ होने वाले महाश्रृंगार के दौरान बाबा को सभी तीर्थधाम व समुद्र से लाए गए सहस्त्र जल से शुक्ल यजुर्वेद के पाँचवें अध्याय के सोलहवें मंत्र के जाप के बीच स्नान कराया जाएगा।
Ranchi में वज्रपात से पांच ग्रामीण झुलसे। शनिवार को Ranchi में कई जगहों पर वज्रपात हुआ। इस वज्रपात में कई लोग झुलस गए। सोनाहातू थाना क्षेत्र के तेतला गांव में एक साथ पांच लोग वज्रपात के कारण झुलस गए। पांचों को इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया गया। बता दें, राजधानी Ranchi में शनिवार को कई जगह आकाशीय बिजली का प्रकोप देखने को मिला। दोपहर बाद अचानक मौसम खराब हो गया और Ranchi के ग्रामीण इलाकों में कई स्थानों पर वज्रपात हुआ। इस वज्रपात में आधा दर्जन से ज़्यादा लोग घायल हुए। Ranchi के सोनाहातू में आकाशीय बिजली गिरने से खेत में काम कर रहे पांच ग्रामीण बुरी तरह से झुलस गए हैं। देवघर नियोजनालय में तीन हजार बेरोजगारों ने कराया रजिस्ट्रेशन। देवघर जिला नियोजनालय कार्यालय में वित्तीय वर्ष 2022-23 में तीन हजार शिक्षित बेरोजगारों ने अपना रजिस्ट्रेशन कराया है, लेकिन इसमें एक भी बेरोजगारों को नियोजनालय के माध्यम से सरकारी नौकरी नहीं मिल पाई। बता दें, एक वर्ष के दौरान नियोजनालय के माध्यम से जिन 590 बेरोजगारों को नौकरी मिली है, इस सभी को उत्पाद विभाग की शराब दुकान में ठेका पर शराब बेचने का काम मिला है। जिला नियोजन पदाधिकारी प्रकाश बैठा ने बताया है कि पिछले एक वर्ष के दौरान राज्य सरकार से कोई वैकेंसी ही नहीं आई है, जिस कारण नई नियुक्ति नहीं हो पाई। वहीं देवघर नियोजनालय से कुल ग्यारह हजार आठ सौ बेरोजगारों की सूची उत्पाद विभाग को भेजी गई थी, जिसमें पाँच सौ नब्बे युवाओं को ही ठेका पर शराब बेचने की नौकरी मिल पाई है। दीपक प्रकाश ने कहा, Hemant सरकार के खिलाफ बोलने वालों के साथ दमन का हर तरीका अपना रही। 11 अप्रैल को Ranchi में सचिवालय घेराव के दौरान हुए उपद्रव को लेकर भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश समेत पांच नेताओं ने धुर्वा थाना में हाजिरी लगाई। थाना में बंद कमरे में दीपक प्रकाश, विधायक सीपी सिंह, नवीन जायसवाल, समरी लाल और प्रदेश भाजपा सह मीडिया प्रभारी अशोक बड़ाई से पुलिस ने करीब आधे घंटे तक पूछताछ की। इस दौरान भाजपा के कई नेता और कार्यकर्ता धुर्वा थाना में मौजूद रहे। बता दें, पुलिस की पूछताछ खत्म होने के बाद बाहर निकलकर दीपक प्रकाश ने कहा है कि 11 अप्रैल को भाजपा के सचिवालय घेराव कार्यक्रम में भाजपा कार्यकर्ताओं के साथ भारी संख्या में गांव-गांव से आए आम लोग भी शामिल हुए थे। भाजपा कार्यकर्ता शांतिपूर्ण आंदोलन कर रहे थे, लेकिन राज्य सरकार के लोकतांत्रिक आंदोलनकारियों पर लाठियां बरसाए, आंसू गैस के गोले दागे और संगीन अपराध की धाराएं लगाकर नेताओं कार्यकर्ताओं पर मुकदमे भी दर्ज किए हैं। पलामू में मना परशुराम जयंती। नायाब झांकी, आकर्षक शोभा यात्रा और भव्य प्रदर्शन के साथ पलामू में परशुराम जयंती मनाया गया। यह मेदिनीनगर शहर में पहला मौका था जब परशुराम के जन्मोत्सव को इतने भव्य ढंग से मनाया गया। इस पूरे कार्यक्रम को राष्ट्रीय परशुराम सेना युवा वाहिनी के द्वारा आयोजित किया गया था। इसकी भव्यता देखते ही बनती थी। यह शोभा यात्रा पूरे शहर के लिए उत्सुकता का विषय रहा और हजारों लोगों ने इस शोभा यात्रा को देखा। बता दें, युवा वाहिनी के स्थानीय रेडमा स्थित प्रदेश कार्यालय से निकलकर शोभा यात्रा रेडमा के चंद्रशेखर आजाद चौक होते हुए डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद चौक पहुंची, जहां से सुभाष चंद्र बोस चौक होते हुए बेलवा टिकर के रास्ते से दो नंबर टाउन होते हुए रेडमा युवा वाहिनी के प्रदेश कार्यालय पर पहुंचकर समाप्त हुई।
टीएसी नियमावली पर सरकार ने राजभवन को नहीं दिया जवाब। राज्य सरकार ने जनजातीय परामर्शदात्री परिषद की नियमावली और उसके गठन पर राजभवन की आपत्ति का जवाब अभी तक नहीं दिया है। राजभवन द्वारा इसे लेकर दो बार कल्याण विभाग को रिमांड भेजा गया, लेकिन जवाब नहीं मिला। अब वर्तमान राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन इस मामले को देखते हुए बताया है कि राजभवन शीघ्र ही राज्य सरकार को एक बार फिर रिमांड भेजने की तैयारी कर रहा है। बता दें, टीएसी की नई नियमावली के गठन पर तत्कालीन राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू तथा रमेश बैस दोनों आपत्ति जता चुके हैं। तत्कालीन राज्यपाल रमेश बैस ने दो बार जवाब मांगे जाने के बाद भी नहीं मिलने पर इसी साल पाँच जनवरी को कल्याण विभाग के पदाधिकारियों को राजभवन तलब किया था, जिसमें जब उन्होंने टीएसी के गठन को अवैध बताते हुए उसकी हो रही बैठक पर सवाल उठाया तो पदाधिकारी इसका कोई जवाब नहीं दे सके। बकोरिया मुठभेड़ में भाजपा को घेरने की तैयारी में कांग्रेस। बकोरिया मुठभेड़ मामले में सीबीआई के ओर से हाई कोर्ट में क्लोजर रिपोर्ट सौंपे जाने के बाद Jharkhand का सियासी पारा चढ़ गया है। कांग्रेस और राजद ने सीबीआई की क्लोजर रिपोर्ट पर सवाल उठाते हुए आंदोलन की चेतावनी दी है। बता दें, Jharkhand में बकोरिया हत्याकांड को एक बड़ा मुद्दा बनाने की तैयारी कांग्रेस और राष्ट्रीय जनता दल ने कर ली है। बकोरिया कांड में सीबीआई द्वारा कोर्ट को सौंपी गई क्लोजर रिपोर्ट को पीड़ितों के साथ अन्याय करार देते हुए कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर और राष्ट्रीय जनता दल के प्रदेश उपाध्यक्ष अनिता यादव ने कहा है कि भाजपा के दबाव में उन लोगों को बचाने का काम किया गया। राज्यपाल को सांसद सांस्कृतिक महोत्सव में किया आमंत्रित। राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन से शनिवार को लोकसभा सांसद संजय सेठ ने राजभवन में मुलाकात कर उन्हें पाँच से सात मई तक Ranchi में आयोजित होने वाले सांसद संस्कृति महोत्सव 2023 के लिए आमंत्रित किया है। मौके पर पद्मश्री मुकुंद नायक, पद्मश्री मधु मंसूरी हंसमुख, विरासत विशेषज्ञ एस डी सिंह सहित आयोजन समिति के सदस्य और युवा रंगकर्मी उपस्थित थे। धन्यवाद।